Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. तो जी फ्रेंड, बात करेंगे Creating an Inclusive School यानी कि समावेशी विद्यालय का सृजन, जिसके हम लोग टॉप हंड्रेड यानी कि सुपर इंपॉर्टेंट हंड्रेड क्वेश्चंस का कलेक्शन हमारे पास है। बीएड फाइनल ईयर आगरा यूनिवर्सिटी में जो एग्जाम ऑब्जेक्टिव टाइप होने को है, उस एग्जाम को ध्यान में रखते हुए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हंड्रेड क्वेश्चन का कलेक्शन, एक एक क्वेश्चन को बहुत चूज करके चुनिंदा क्वेश्चन डाले गए हैं और यहां से आपको काफी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में एज it is देखने को मिलेंगे। तो जो भी स्टूडेंट क्लास में लास्ट तक बना रहता है डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने वाला है। एक एक क्वेश्चन बहुत सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एक एक क्वेश्चन को बहुत डीपली अच्छे तरीके से समझिएगा। और इसमें ये जो ऑप्शन है वो पहले से इसलिए डिफरेंट कलर से लिखे हुए हैं ताकि क्योंकि ये जो पीडीएफ है वो पेड स्टूडेंट को पहले ही पहुंचाई जा चुकी है और अब मैं आप तक भी शेयर कर रहा हूं। I hope कि आपको क्लास बहुत पसंद आएगी। हंड्रेड क्वेश्चन का कलेक्शन है, ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूं और एक से बढ़कर एक सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए फिर शुरू करते हैं और क्लास में बहुत ही आप ध्यान से बने रहिएगा, बैठे रहिएगा, समझिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, Creating an Inclusive School, समावेशी विद्यालय का सृजन। First question in front of you on the screen. देखिए क्वेश्चन कहता है, समूह शिक्षण ग्रुप टीचिंग के विषय में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है। ये जो असत्य लिखा होता है, चाहे आप बीएड का एग्जाम दे रहे हो, जब आप टेट सीटेट का एग्जाम देने जाएंगे तो वहां भी ये जो असत्य या नहीं है ना, या इसके अतिरिक्त ये जो वर्ड्स होते हैं बहुत कंफ्यूजन वाले होते हैं और कई बार हम लोग यहाँ पे असत्य को सत्य, सत्य को असत्य समझ करके जल्दबाजी में टिक कर देते हैं। कौन सा कथन असत्य है समूह शिक्षण के विषय में? तो एक शिक्षक छात्रों के समूहों को पढ़ाता है, ये बात असत्य नहीं है। शिक्षकों का समूह छात्रों को पढ़ाता है, ये बात यहाँ पे क्या है, असत्य है। एक शिक्षक एक दूसरे की सहायता करते हैं, विभिन्न विशिष्टीकरण के शिक्षक एक साथ पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं। तो यहाँ पे समूह शिक्षण के विषय में कौन सा कथन असत्य है? ये कथन असत्य है, शिक्षकों का समूह छात्रों को पढ़ाता है। ऑप्शन नंबर बी है आपका जो वो यहाँ पे गलत है, गल इसीलिए सही है क्योंकि पूछा ही गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समावेशी शिक्षा के अध्यापक में एक टीचर है जो इंक्लूसिव एजुकेशन का टीचर है, निम्न में से कौन से गुण आवश्यक नहीं है? आवश्यक नहीं है कौन सा गुण? तो समावेशी शिक्षा के प्रति उसका दृष्टिकोण सकारात्मक होना चाहिए, जी हाँ ये भी आवश्यक है। उसे छात्रों के प्रति सहानुभूतिपूर्ण होना चाहिए, जी हाँ बिल्कुल। उसे विभिन्न अधिगमकर्ताओं के बारे में जानकारी होनी चाहिए, बिल्कुल। लेकिन ऑप्शन उसे विशिष्ट शिक्षा की उपाधि हासिल होनी चाहिए, ये गुण यहाँ पे आवश्यक नहीं है। ऑप्शन बी आपका राइट वन आंसर है। निम्न में से कौन सा सहकारी अधिगम का लाभ नहीं है? सहकारी अधिगम का एक दूसरे पर निर्भरता, संप्रेषण कौशल यानी कि कम्युनिकेशन स्किल, समूह में कार्य करने का कौशल, ये सभी जो है वो सहकारी अधिगम के लाभ नहीं है। ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। सहकारी अधिगम के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है?
छात्र अधिगम के लिए जिम्मेदार नहीं होते हैं, यही बात यहाँ पे गलत है, बाकी तीन ऑप्शन वो भी पढ़ लेते हैं। या छात्रों के मध्य भावात्मक एकीकरण विकसित करता है, या छात्रों के बीच आपसी सहयोग विकसित करता है, या प्रजातांत्रिक वातावरण विकसित करता है। तो ये जो कथन है यहाँ पे वो असत्य है, बाकी तीनों सत्य हैं। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट वन आंसर हो जाएगा। व्यक्तिनिष्ठ अधिगम, देखिए आपका जो दिमाग है या जो आपका सीधा ध्यान है वो ऑप्शन पर जाएगा, लेकिन जो तीन ऑप्शन बचे हैं उन पर भी फोकस कीजिए, क्योंकि जब हमारे सामने आंसर टिक होता है तो हमारा सीधा जो फोकस है वो उसी पर चला जाता है। व्यक्तिनिष्ठ अधिगम के विषय में कौन सा कथन, ऐसे क्वेश्चंस आपको कहीं नहीं मिलेंगे, बहुत ध्यान से पढ़िए। व्यक्तिनिष्ठ अधिगम के विषय में कौन सा कथन असत्य है? यह छात्रों में सामाजिक मूल्यों का विकास करता है, यही कथन यहाँ पे असत्य है, ठीक है, क्योंकि गलत पूछ रहा है और यही यहाँ पे गलत है, बाकी तीन ऑप्शन आपके सही हैं। आगे बढ़ जाते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बच्चों का निम्न में से कौन सा समूह समावेशी शिक्षा के अंतर्गत आता है? तो भिन्न क्षमता वाले जो बच्चे होते हैं वो भी समावेशी शिक्षा के अंतर्गत आते हैं। जो वंचित वर्ग से बच्चे होते हैं, जो सामाजिक रूप से वंचित होते हैं या अन्य कारणों से, तो वो भी समावेशी शिक्षा के अंतर्गत आते हैं, प्रतिभाशाली बच्चे भी आते हैं। तो उपरोक्त सभी the right one option here. Next question की बात करते हैं, निम्न में से कौन सा बच्चों में विकलांगता का कारण नहीं है? इसमें से कौन सा विकलांगता का कारण नहीं है? मनोसामाजिक स्थिति, जी हाँ, ये भी विकलांगता का कारण हो सकती है। कुपोषण के कारण भी बच्चा विकलांग हो सकता है। जब उसे दूषित वातावरण मिलता है तब भी बच्चा, बच्चा जो है वो मेंटली वो हो सकता है। और ये लेकिन यहाँ पे पुरानी परंपराओं से कोई लेना देना नहीं है कि पुरानी परंपराओं के कारण कोई बच्चे में के अंदर विकलांगता आ जाए, है ना, इसका यहाँ पे कोई रोल नहीं है। मनोसामाजिक हो सकता है, कुपोषण हो सकता है, दूषित वातावरण के कारण बच्चा मेंटली डिस्टर्ब हो सकता है, तो ये इसका कोई कारण नहीं है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट वन हो जाएगा। निम्न में से कौन सी दृष्टिहीन बालक की विशेषता, किसकी दृष्टिहीन, जो बालक देख नहीं सकता है उसकी विशेषता नहीं है? तो पहली बात तो दृष्टिहीन जो बालक है उसकी विशेषता क्या है? आंखों से पानी बह सकता है। जिस बच्चे को दिखता नहीं है, जो अंधा है, दृष्टिहीन है, हो सकता है आंखों में कमी हो, आंखों से पानी बहता हो, ये उसकी विशेषता है। चौक बोर्ड पर लिखा हुआ न पढ़ पाना, जो बोर्ड पर लिखा है तो वो नहीं पढ़ पाएगा क्योंकि वो बच्चा दृष्टिहीन है, ये उसकी विशेषता है। बार बार वो आंखें मलेगा, हो सकता है आंखों में कोई प्रॉब्लम हो, दिक्कत हो, दर्द हो या खुजली हो, इस कारण बच्चों को आंखों को मल सकता है, ये भी उसकी विशेषता है। लेकिन अमूर्त चिंतन की प्रबलता, ये उसकी विशेषता नहीं है, क्योंकि उसकी आंखों में दिक्कत है, उस दिमाग में थोड़ा कोई दिक्कत है, तो वो अमूर्त चिंतन तो कर सकता है, सोच तो सकता है, है ना, हर एक चीज के बारे में सोच सकता है, तो ये जो है उसकी विशेषता नहीं है, ठीक है। बाकी तीनों उसकी विशेषताएं हैं।
शारीरिक विकलांगता का क्या लक्षण हो सकता है? आप कैसे पहचानें कि शारीरिक विकलांगता है? सिर झुका करके सुनना ये कोई शारीरिक विकलांगता नहीं हुई, है ना। बहुत धीरे धीरे बोलना ये भी शारीरिक शारीरिक विकलांगता का लक्षण नहीं है। आत्मविश्वास की कमी ये भी कोई शारीरिक विकलांगता का लक्षण नहीं है। मांसपेशियां कमजोर हो सकती हैं, यही शारीरिक विकलांगता का लक्षण है, मांसपेशियां कमजोर हो सकती हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही और सटीक है। निम्न में से कौन सी प्रतिभाशाली बालक की विशेषता नहीं है? प्रतिभाशाली बालक की विशेषता क्या नहीं है? अवधान की योग्यता, अध्ययन की योग्यता, तीव्र प्रगति। घर और विद्यालय में समायोजन की समस्या जो है यह प्रतिभाशाली बालक की विशेषता नहीं है, बाकी सभी जो है वो प्रतिभाशाली बालक की विशेषताओं के अंतर्गत आते हैं। प्रतिभाशाली बालक के चुनाव की विधि क्या है? निष्पत्ति परीक्षण, ऑप्शन ए आपका सही है। प्रतिभाशाली बालक के चुनाव की विधि क्या है? निष्पत्ति परीक्षण, ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही है। निम्न में से कौन सा अधिगम अक्षमता का प्रकार नहीं है? डिसलेक्सिया हो सकता है बच्चे को, बच्चे को हाइपरलेक्सिया हो सकता है, पढ़ने में दिक्कत होती है। डिस्कैलकुलिया जिससे बच्चा को कैलकुलेशन में प्रॉब्लम होती है, जोड़ घटाने में दिक्कत होती है, लेकिन यहाँ पे डिसग्राफिकल कोई भी अधिगम अक्षमता का प्रकार नहीं है। बाकी ये जो तीनों हैं वो हमारी अधिगम अक्षमता से रिलेटेड हैं। डिसलेक्सिया जिसमें बच्चा पढ़ने में दिक्कत होती है, बी को डी, सौ को वाज, वॉच को सौ, डॉग गॉड को डिफरेंस नहीं कर पाता है। हाइपरलेक्सिया पढ़ने से संबंधित होता है, डिस्कैलकुलिया में बच्चे को कैलकुलेशन से संबंधित होती है। डिसग्राफिकल यहाँ पे कोई प्रकार इसका नहीं है। निम्न में से किस अक्षमता में बालक गणित से संबंधित गलतियां कर देता है? डिस्ग्राफिया, हाइपरलेक्सिया, डिस्कैलकुलिया, डिसलेक्सिया। यहाँ पे डिस्कैलकुलिया, डिस्कैलकुलिया को ऐसे याद रखिए, कैलकुलेशन, जैसे कि कैलकुलेटर, कैलकुलेटर से कैलकुलेशन, मतलब किसी चीज को जोड़ना घटाना, है ना, तो ये गणित संबंधित हो गया डिस्कैलकुलिया, इसमें बच्चा उसको मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम रहती है। कौन सी पद्धति अधिगम बाधित बच्चों की शिक्षा के लिए उपयुक्त नहीं है? जो व्याख्यान पद्धति है वह अधिगम बाधित बच्चों की शिक्षा के लिए उपयुक्त नहीं है। कौन? व्याख्यान पद्धति। ऑप्शन जो बी है आपका वो यहाँ पे सही और सटीक आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सी विधि कक्षा में मंद अधिगामी बच्चे यानी कि धीमे धीमे सीखने वाले बच्चे की पहचान करने के लिए उपयुक्त नहीं है? व्यक्तित्व परीक्षण जो है यह विधि कक्षा में मंद अधिगामी बच्चे की पहचान करने के लिए उपयुक्त नहीं है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है आपका वो सही और सटीक आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सी समस्यात्मक बालक के उपचार के लिए उपयुक्त विधि नहीं है? बालकों की समस्याओं के प्रति कठोर दृष्टिकोण, यह समस्यात्मक बालक के उपचार का उपयुक्त, भाई उसका उपचार करना है तो उपचार के लिए ये थोड़ा कि आप कठोर दृष्टिकोण रखेंगे उसके प्रति, घर और परिवार का उचित वातावरण उसके लिए होना चाहिए। बालक के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग कार्यक्रमों का आयोजन कीजिए ताकि बालक की समस्याएं दूर हों, वो पॉजिटिविटी उसके अंदर आए। परिवार और विद्यालय के बीच समन्वय होना चाहिए, लेकिन ये थोड़ा कि एक तो बालक पहले से उस समस्या से ग्रसित है, ऊपर से आप उसके प्रति कठोर दृष्टिकोण रखें, है ना, कठोर उसके नियम बना दें, ये कोई बात यहाँ पे उपयुक्त विधि नहीं है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे गलत हो जाएगा, जो कि सही है।
दृष्टिहीन, जिस बच्चे को दिखता नहीं है, ऐसे बालकों को वही अध्यापक पढ़ा सकता है जो विशेष रूप से प्रशिक्षित किया जाता है, जो ट्रेंड किया जाता है। ठीक है, कई जगह इसका आंसर है संवेदनशील देखने को मिलता है, लेकिन ज़्यादा उचित आंसर आपका सी है। कई जगह इसी क्वेश्चन का आंसर आपको दा भी देखने को मिलेगा, संवेदनशील। ठीक है, तो दृष्टिहीन जो बालक होते हैं उनको वही अध्यापक पढ़ा सकता है जो विशेष रूप से ट्रेंड किया जाता है, है ना, वही तो दृष्टिहीन अंधे बालकों को पढ़ा सकता है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से किस प्रकार के विद्यालय में केवल भिन्न क्षमता वाले बच्चे पढ़ाते पढ़ते हैं? विशिष्ट विद्यालय जो होता है, जो विशेष विद्यालय होते हैं उनमें भी विभिन्न क्षमता वाले बच्चे पढ़ते हैं। एकीकृत विद्यालय, समावेशी विद्यालय, ये जो भी विद्यालय हैं हमारे, इनमें भिन्न क्षमता वाले बच्चे पढ़ते हैं। जिग सॉ क्रियाएं, जिग सॉ क्रियाएं किससे रिलेटेड हैं? ये आपके सहकारी अधिगम से हैं। जो जिग सॉ क्रियाएं हैं ये आपकी सहकारी अधिगम से संबंधित हैं। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका वो सही और सटीक आंसर हो जाएगा। समावेशी शिक्षा में छात्रों को प्रोजेक्ट कार्य देते समय कौन सा बिंदु ध्यान में रखना चाहिए? तो समावेशी शिक्षा में आप जब भी प्रोजेक्ट कार्य दे रहे हैं तो वहां पे ध्यान रखिए कि जो विशिष्ट छात्रों को सामान्य छात्रों के साथ समूह में रखना चाहिए। ऐसा ना करें कि विशिष्ट को अलग कर दें, सामान्य को अलग कर दें। जो विशिष्ट हैं वो सामान्य बच्चों से सीखेंगे, सामान्य विशिष्ट से सीखेंगे, है ना। तो ये जो है बात ध्यान में रखना है कि दोनों को साथ में ढालना है, विशिष्ट और सामान्य को, ठीक है। ये बच्चे साथ में आप उनको रखेंगे। डिसलेक्सिया से ग्रसित बच्चे का प्राथमिक लक्षण होता है कि वो पढ़ने में उसको दिक्कत होती है। डिसलेक्सिया का मतलब जैसे बी है और ये डी लिखा है, है ना, तो बच्चा जिसको डिसलेक्सिया होगा वो इन दोनों में अंतर नहीं कर पाएगा, बार बार गलती करेगा, बार बार भूल जाएगा। जैसे अगर कहीं पे सौ लिखा है, एस ए डब्ल्यू सौ, और कहीं पे डब्ल्यू एस वॉज लिखा है, तो वो सौ को वाज, वॉज को सॉग, वाज को सौ, डॉग को गॉड, गॉड को डॉग पढ़ सकता है। ये पढ़ने में उसको अक्षमता होती है, दिक्कत होती है। ऑटिज्म जो है वह सामाजिक अंतःक्रिया अक्षमता से संबंधित होता है। यहाँ पे ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा। बाल अधिकारों पर यूनाइटेड नेशंस सम्मेलन के संदर्भ में निम्न को ध्यान से पढ़िए। विकास का अधिकार इसके अंतर्गत आता है, अभिव्यक्ति का अधिकार, मनोरंजन का अधिकार। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका सही, यानी कि ये सभी ऑप्शन आपके यहाँ पे सही हो जाएंगे। कौन सा विवरण भिन्नता को सबसे अच्छा प्रस्तुत करता है? कौन सा विवरण जो है भिन्नता को, डिफरेंस, डिफरेंस को अच्छा प्रस्तुत करता है? यह लोगों के मध्य भिन्नता को स्वीकार करता है, यही जो है भिन्नता का सबसे अच्छा, भिन्नता को सबसे अच्छा प्रस्तुत करता है। क्वेश्चन नंबर 25 कहता है कि अक्षम लोगों के अधिकार पर यूनाइटेड नेशंस सम्मेलन, यूनाइटेड नेशंस सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? तो ये आपका 13 दिसंबर 2006 को हुआ था। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका सही और सटीक आंसर हो जाएगा। जब विशिष्ट छात्रों की आवश्यकता के अनुरूप उन्हें पूर्व निहित संरचना में, पहले से जो फिक्स संरचना है उसमें जब ढाला जाता है तो वह एकीकृत शिक्षा कहलाती है। क्या कहलाती है? एकीकृत शिक्षा कहलाती है।
किस शिक्षा में विशिष्ट आवश्यकता होने या न होने पर भी विशेष रूप से ध्यान दिया जाता है, यह आपकी निदानात्मक शिक्षा हो जाएगी। ऑप्शन नंबर जो स है आपका वो यहाँ पे राइट वन ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट वन क्वेश्चन कहता है, निम्न में से कौन सा निदानात्मक शिक्षण की विशेषता नहीं है? प्रत्येक छात्र की त्रुटियों और कमियों को सही करना, यह भी भाई निदानात्मक, निदानात्मक मतलब निदान, किसी चीज का सॉल्यूशन, हल, यही तो निदान हुआ। यह सामान्य और विशिष्ट छात्रों दोनों के लिए होता है, है ना भाई। तो किसी का निदान करना है, सॉल्यूशन करना है, तो उसमें सामान्य और विशिष्ट क्या देखना, व्यक्तिगत इंडिविजुअल डिफरेंसेस के अकॉर्डिंग ग्रुप्स में टीचिंग करना, है ना, ये भी निदानात्मक शिक्षण की विशेषता है। लेकिन ये परीक्षा के पूर्व किया जाता है, ये इसकी विशेषता नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान प्रारंभ किया गया 2009 में। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान 2009 में प्रारंभ किया गया था। क्वेश्चन नंबर 30 आपके सामने है, भिन्न अधिगमकर्ताओं वाले समावेशी कक्षा में सहकारी अधिगम एवं सहपाठी शिक्षण, यह सहपाठी स्वीकार्यता के लिए सक्रिय रूप से प्रेरित करना चाहिए। सहपाठी शिक्षण जो है उसमें सहपाठी स्वीकार्यता के लिए सक्रिय रूप से प्रेरित करना चाहिए। चलिए आगे बढ़ाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक समावेशी कक्षा में भिन्न छात्र का मतलब होता है वो बौद्धिक रूप से भिन्न हो सकता है, वो शारीरिक रूप से भिन्न हो सकता है, भाई सामाजिक रूप से भी भिन्न हो सकता है। उपरोक्त सभी is the right one here. And एक समावेशी कक्षा में अक्षम एवं सामान्य बच्चे नियमित कक्षा वातावरण में साथ साथ पढ़ते हैं। जो समावेशी कक्षा होती है उसमें अक्षम और सामान्य दोनों ही बच्चे नियमित और उचित वातावरण के साथ पढ़ते हैं। ऑप्शन बी आपका सही है। समावेशी शिक्षा सीमांत समूहों के समावेशी शिक्षकों की नियुक्ति करता है। ऑप्शन ए आपका सही है। नेक्स्ट वन is पच्चीस बीस से पैंतीस स्तर की बुद्धि लब्धि, जिनका आईक्यू लेवल बीस से पैंतीस है, किस अक्षमता को दर्श, किस अक्षमता को दर्शाती है? ये तीव्र अक्षमता, इनमें बहुत ज्यादा अक्षमता होगी, है ना। लेवल ही उनका कितना है, बीस से पैंतीस आईक्यू लेवल, है ना, तो तीव्र अक्षमता होगी। सफल समावेशी शिक्षा की आवश्यकता किसके लिए है? संवेदीकरण के लिए है। ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा गुण समावेशी शिक्षा में शिक्षक के लिए आवश्यक नहीं है? बच्चों के प्रति संवेदनशील होना ये शिक्षक के लिए आवश्यक गुण है। छात्रों के लिए धैर्य और लगाव होना यह भी समावेशी शिक्षा में शिक्षक के लिए आवश्यक गुण है। छात्रों के अंदर क्या अक्षमता है, क्या समस्या है, बच्चा किस समस्या से ग्रसित है, इन सब चीज़ों का ज्ञान होना भी समावेशी शिक्षा में शिक्षक के लिए बहुत आवश्यक है। लेकिन उसकी सामाजिक आर्थिक स्थिति कैसी है, इसका समावेशी शिक्षा से कोई लेना देना दूर दूर तक नहीं है। ऑप्शन नंबर इसीलिए यहाँ पे डी आपका सही हो जाएगा।
अधिगम अक्षम बच्चों और मानसिक मंदित बच्चों में क्या अंतर है? तो ये अक्सर औसत बुद्धिमत्ता के होते हैं, इनकी जो बुद्धि है वो औसत होती है। वे अधिकांश छात्रों क्षेत्रों में सीखने के लिए योग्य होते हैं, उन्हें एक क्षेत्र में अधिगम क्षमता होती है। ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही और सटीक आंसर हो जाएगा। एक सृजनशील यानी कि क्रिएटिव जो स्टूडेंट होता है वो किन एक्टिविटीज के द्वारा चिन्हित किया जा सकता है? समस्या पर वास्तविक विचारों को अभिव्यक्त करके उसको चिन्हित किया जा सकता है। बच्चे और युवा लोगों में सुनाई देने की आवृत्ति 20 से बीस हजार हर्ट्ज होती है। एक समावेशी विद्यालय जो होता है वह सीखने की सीखने की क्षमताओं में भिन्नता के बावजूद, डिफरेंसेस के बावजूद सभी छात्रों के अधिगम परिणामों को बेहतर बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। एक समावेशी विद्यालय सीखने की क्षमताओं में भिन्नता के बावजूद भी छात्रों के अधिगम परिणामों को बेहतर बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम प्रस्तावित किया गया, ये आपका 2009 में प्रस्तावित किया गया। कब किया गया? 2009 में प्रस्तावित किया गया। विशिष्ट शिक्षा संबंधित है, ये शारीरिक और मानसिक रूप से अक्षम बच्चों की शिक्षा से संबंधित है। किससे? शारीरिक और मानसिक रूप से जो अक्षम बच्चे हैं उनकी शिक्षा से संबंधित है। ब्रेल लिपि और टेप रिकॉर्डिंग सहायक हो सकती है। तो ब्रेल लिपि का हम वहां पे यूज करते हैं जहां पे दृष्टिबाधित बच्चे होते हैं। टेप रिकॉर्डिंग किनके लिए? जो बच्चे देख नहीं सकते, सुन सकते हैं, उनके लिए हम क्या करते हैं, टेप रिकॉर्डिंग का यूज करते हैं। तो ब्रेल लिपि और टेप रिकॉर्डिंग सहायक होती है दृष्टिबाधित छात्रों की। भाई वो बच्चे दृष्टिबाधित हैं, देख नहीं सकते हैं ना, लेकिन सुन तो सकते हैं, तो इसलिए टेप रिकॉर्डिंग और ब्रेल लिपि का यूज करते हैं। श्रवण बाधित बच्चों को कक्षा में सबसे बड़ी निराशा का सामना करना पड़ता है। श्रवण बाधित जो बच्चे सुन नहीं सकते, जिनको सुनने में दिक्कत है, उनके लिए सबसे बड़ी निराशा क्या है? संप्रेषण की, सूचनाओं की, कम्युनिकेशन की, बातचीत की, क्योंकि वो सुन नहीं सकते तो वो कम्युनिकेशन कहाँ से कर पाएंगे, सुन नहीं पा, सुन नहीं सकते ना, तो बातचीत करना इम्पॉसिबल हो जाता है। यही उनके लिए सबसे बड़ी निराशा और समस्या है। निम्न में से किसके अतिरिक्त, किसके अतिरिक्त, किसको छोड़ करके अधिगम अक्षमता हो सकती है? व्यवहार में गड़बड़ी यानी कि बिहेवियर डिसेबिलिटीज अगर हैं तब भी दिक्कत हो सकती है। इमोशनल प्रॉब्लम है तब भी अधिगम अक्षमता हो सकती है। अगर मेंटली कोई डिस्टर्बेंस है तब भी अधिगम अक्षमता हो सकती है, लेकिन उसका सांस्कृतिक कारक कोई भी नहीं है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही और सटीक आंसर हो जाएगा। अक्षम बच्चों के लिए एकीकृत शिक्षा की केंद्रीय प्रायोजित योजना का उद्देश्य अक्षम बच्चों को किस प्रकार के विद्यालय में शिक्षा के अवसर प्रदान करना है? नियमित विद्यालयों में। ऑप्शन सी आपका सही है। किस प्रकार के विद्यालय में? नियमित विद्यालयों में। 47 नंबर क्वेश्चन कहता है, कहता है निम्न में से कौन सा सिद्धांत समावेशी शिक्षा का सुविधाजन्य बनाता है? तो बुद्धिलब्धि 80 से ऊपर के बच्चे सीख सकते हैं और सामान्य शिक्षा से लाभान्वित हो सकते हैं। यह सिद्धांत समावेशी शिक्षा का सुविधाजन्य बनाता है।
निम्न में से कौन सा विकासात्मक अक्षमता का उदाहरण नहीं है? पोस्ट ट्रॉमेटिक तनाव जो है यह विकासात्मक अक्षमता का उदाहरण नहीं है। ऑप्शन बी आपका हो जाएगा। प्रतिभाशाली जो छात्र होते हैं वह अपने निर्णय लेने में स्वतंत्र होते हैं। प्रतिभाशाली छात्र कैसे होते हैं? अपने निर्णय लेने में स्वतंत्र होते हैं। निम्न में से कौन सा उपागम यह सुझाव देता है कि छात्र के बाधित व्यवहार अक्षमताओं के साथ अनुक्रिया करने के लिए छात्र व विशिष्ट संस्था के मध्य अनुक्रिया होनी चाहिए? पर्यावरणीय। पर्यावरणीय कौन सा उपागम? पर्यावरणीय उपागम जो है वह ये सुझाव देता है कि छात्र के बाधित व्यवहार अक्षमताओं के साथ अनुक्रिया करने के लिए छात्र और विशिष्ट संस्था के मध्य अनुक्रिया होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए आपका जो है वो सही और सटीक आंसर हो जाएगा। दृष्टिबाधित जिन बच्चों को दिखाई नहीं देता है ऐसे छात्रों को चाहिए कक्षा कक्ष में समान व्यवहार और आईडीओ सीडी की उचित व्यवस्था होनी चाहिए ताकि बच्चे आईडीओ यानी कि उसको बेहतर तरीके से वो सुन सकें, क्योंकि देख तो सकते नहीं हैं। एक बच्चा जो आंशिक रूप से देख सकता है उसे विशिष्ट प्रावधान देते हुए नियमित विद्यालय में रखना चाहिए, आंशिक रूप से वो देख पा रहा है। भाषा समझ से संबंधित अक्षमता क्या है? अफेजिया, अफेशिया कहते हैं इसको, है ना। भाषा समझ से संबंधित अक्षमता अफेशिया। चलक चालक कौशलों में अधिगम अक्षमता क्या कहलाती है? डिस्प्रेक्सिया कहलाती है। ये सारे याद कर लेना कि किसमें कौन सी अक्षमता कौन किसको रिप्रेजेंट करता है, है ना, ये आपसे पूछे जा सकते हैं। निम्न में से कौन सा एशियन एवं पैसिफिक दशक अक्षम लोगों के लिए माना जाता है? उन्नीस सौ तिरानवे से दो हज़ार दो, उन्नीस सौ तिरानवे दो हज़ार दो, ये जो दशक है वो अक्षम लोगों के लिए माना जाता है। अक्षम, अक्षम समूह के बच्चे सामान्य छात्रों के साथ पढ़ते हैं। ये समावेशी शिक्षा क्या प्रेजेंट करता है? ये समावेशी शिक्षा में, समावेशी शिक्षा ऐसी शिक्षा है जिसमें अक्षम समूह के बच्चे सामान्य छात्रों के साथ पढ़ते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे जो है आपका वो सही और सटीक आंसर है। समावेशी शिक्षा इस अवधारणा पर निर्भर है कि बालक के अनुरूप प्रणाली को परिवर्तित किया जाए। ऐसा नहीं है कि हम प्रणाली के अनुरूप बालक को जो है ढालेंगे, ऐसा नहीं, हम बालक के अकॉर्डिंग अपनी प्रणाली को चेंज करेंगे। अगर बच्चे फेल होते हैं इसका मतलब आपका सिस्टम फेल है, आप फेल हैं, बच्चे को कभी दोष नहीं दिया जा सकता। आपके विद्यालय में पढ़ने वाले अगर बच्चे फेल हो गए इसका मतलब आपका सिस्टम फेल है, आपके टीचर फेल हैं, आप फेल हो, है ना। हम इसके लिए क्या करेंगे, हम अपने सिस्टम को बदलेंगे, हम टीचर को बदलेंगे, लेकिन हम बच्चे पर कोई भी वो नहीं डालेंगे कि बच्चा, बच्चे अपने कारण फेल हो गए या बच्चे ने पढ़ाई नहीं की, ऐसा हम नहीं कह सकते। तो बालक के अकॉर्डिंग हम अपनी प्रणाली को चेंज करेंगे, जैसा बालक वैसे हम अपनी प्रणाली को रखेंगे। मानसिक मंदित बालक की बुद्धि लब्धि का प्रसार क्या है? तीस से पचहत्तर।
सृजनात्मकता का संबंध मुख्य रूप से अपसरणीय चिंतन से होता है। सृजनात्मकता का संबंध मुख्य रूप से अपसरणीय चिंतन से होता है। निम्न में से किस प्रकार का अधिगम कार्य पढ़ने योग्य मानसिक अक्षम छात्रों को नहीं दिया जाना चाहिए? जटिल कार्य, कॉम्प्लिकेटेड वर्क आप नहीं दे सकते। निम्न में से कौन सा समावेशी शिक्षा का लाभ नहीं है? छात्रों के बीच बढ़ती प्रतिस्पर्धा जो है वो समावेशी शिक्षा का लाभ नहीं है, जबकि स्वीकार्यता सराहना में वृद्धि ये भी समावेशी शिक्षा का एक लाभ है। बेहतर संप्रेषण यानी कि एक अच्छी क्वालिटी का कम्युनिकेशन, सामाजिक कौशल, नैतिक नीतिगत सिद्धांतों में अधिक विकास, ये सारे समावेशी शिक्षा के लाभ हैं। लेकिन छात्रों के बीच आप ज़्यादा से ज़्यादा कंपटीशन नहीं कराते, करा सकते, ये इसका लाभ नहीं है। सभी बच्चों को एक साथ सीखने का अधिकार है। कौन सा अधिकार? मानवाधिकार के अंतर्गत आता है। कौन, किसके अंतर्गत आता है? मानवाधिकार। निम्न में से कौन सा भवन या बाहरी स्थान का तत्व है जो अक्षमता वाले व्यक्ति के लिए बाधक होता है? अभिवृत्ति, एप्टीट्यूड जिसको कहते हैं, अभिवृत्ति, ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही है। गंभीर रूप से पीड़ित मानसिक अक्षम बच्चों को रखना चाहिए विशिष्ट विद्यालय में। जो गंभीर रूप से पीड़ित या मानसिक अक्षम बच्चे हैं उनको विशिष्ट विद्यालय में रखना चाहिए। समावेशी शिक्षा के लिए नकारात्मक दृष्टिकोण है ना, निगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू, भिन्न क्षमता वाले बच्चों से भेदभाव और बहिष्करण सम्मिलित है। सामाजिक बाधाओं में, किसमें सम्मिलित है? सामाजिक बाधाओं में। ऑप्शन नंबर ए आपका सही और सटीक आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा भौतिक संसाधन समावेशी विद्यालय के लिए उपयोगहीन है? कौन सा उपयोगहीन, जिसका कोई यूज नहीं है, यूजलेस है? चक्राकार सीढ़ियां जो है वो यूजलेस हैं, उपयोगहीन है, जिनका कोई यूज नहीं है। निम्न में से कौन सा बिंदु समावेशी शिक्षा हेतु सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित करने के लिए उपयुक्त नहीं है? भिन्न क्षमता वाले बच्चों से प्रतिस्पर्धा रखना, जो भिन्न क्षमता वाले बच्चे हैं उनसे कंपटीशन रखना, प्रतिस्पर्धा रखना, यह जो है यह बिंदु समावेशी शिक्षा के लिए सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित करने के लिए उपयुक्त नहीं माना जाता या नहीं होता है। निम्न में से कौन सी रणनीति समावेशी विद्यालय के अधिगम वातावरण को सकारात्मक बनाने में सहायक नहीं होगी? समय सारणी की दृढ़ता। क्या होगा? समय सारणी की दृढ़ता। ऑप्शन नंबर आपका ए जो है यहाँ पे वो सही हो जाएगा। कौन सी परामर्श भिन्न क्षमता वाले बच्चों के लिए आवश्यक है? तो व्यावसायिक परामर्श यह भी भिन्न क्षमता वाले के लिए उचित है, क्योंकि उसको व्यवसाय से संबंधित परामर्श सलाह देनी है और उसको जो है व्यक्तिगत परामर्श भी देना है, शिक्षा से संबंधित परामर्श भी देना है। तो उपरोक्त सभी the right one option here. निम्न में से कौन सा समावेशी पाठ्यक्रम के विकास में सहायक नहीं है? सामग्रियों और अनुभवों का चुनाव समावेशी पाठ्यक्रम के विकास में सहायक नहीं है। निम्न में से कौन सी विधि समावेशी कक्षा के लिए उपयुक्त है? तो कहानी वाचन विधि, यह भी समावेशी कक्षा के लिए उपयुक्त है। प्रोजेक्ट मेथड, खेल विधि, ये तीनों ही विधियां समावेशी कक्षा के लिए उपयुक्त है, इसलिए हम ऑप्शन नंबर डी को चूज करेंगे।
आगे बढ़ जाते हैं। निम्न में से कौन सी रणनीति भिन्न क्षमता वाले छात्रों द्वारा सामान्य पाठ्यक्रम को ग्रहण करने में सहायक नहीं है? संवाद विधि द्वारा अधिगम। जो यह रणनीति है ये भिन्न क्षमता वाले छात्रों के द्वारा सामान्य पाठ्यक्रम को ग्रहण करने में सहायक नहीं है। ऑप्शन आपका सी जो है वो सही और सटीक आंसर है। निम्न में से कौन सा तरीका समावेशी कक्षा में पढ़ाने के लिए सही नहीं है? छात्रों पर कड़ा नियंत्रण ये हम नहीं रख सकते, हम छात्रों को फ्री होकर के उनको सीखने दें, है ना। ये जो है समावेशी कक्षा में पढ़ाने के लिए तरीका सही नहीं है। निम्न में से कौन सा समावेशी शिक्षा के लिए पाठ्यक्रम निर्माण का सिद्धांत नहीं है? दृढ़ता का सिद्धांत जो है वो पाठ्यक्रम निर्माण का सिद्धांत नहीं है, दृढ़ता का सिद्धांत। भारतीय सांकेतिक भाषा उपयोगी है श्रवण बाधित छात्रों के लिए। भारतीय जो सांकेतिक भाषा, भाई जो बच्चे श्रवण बाधित हैं, जो सुन नहीं सकते, उनके लिए हम क्या करते हैं, संकेतों का यूज करते हैं। संकेत दे करके उनको हम समझाते हैं, क्योंकि वो देख तो रहे हैं लेकिन सुन नहीं पा रहे। निम्न में से कौन सा समावेशी शिक्षा में बहुमाध्यम के प्रयोग का सिद्धांत नहीं है? जटिलता का सिद्धांत बहुमाध्यम के प्रयोग का सिद्धांत नहीं है। निम्न में से कौन सा विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों के लिए अधिगम सामग्री के विकास के लिए आवश्यक नहीं है? तो अधिगम सामग्री के विकास के लिए ये रुचि के अनुरूप होना चाहिए, आवश्यकताओं के अनुरूप भी होना चाहिए और आकर्षक होनी चाहिए, लेकिन इसमें महंगी सस्ती से कोई लेना देना नहीं है, ये नहीं कि महंगी होनी चाहिए, ठीक है। तो यही ऑप्शन आपका यहाँ पे गलत हो जाएगा। निम्न में से कौन सा व्यक्तिनिष्ठ अधिगम कार्यक्रम नहीं है? सहकारी अधिगम जो है यह व्यक्तिनिष्ठ अधिगम कार्यक्रम नहीं है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा शिक्षण सामान्य शिक्षण एवं उपचारात्मक परीक्षण के उपरांत छात्रों की समस्याओं के समाधान के लिए उपयोगी है? समूह शिक्षण भी उपयोगी है, निदानात्मक शिक्षण भी उपयोगी है और सहकारी शिक्षण भी उपयोगी है। ऑप्शन नंबर जो डी है आपका वो सही हो जाएगा यहाँ पे। निम्न में से किस प्रकार के शिक्षण में, किस प्रकार की टीचिंग में टीचर्स का एक समूह पढ़ाता है? समूह शिक्षण हो जाएगा इसका, ग्रुप टीचिंग हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा सहायित उपकरण मुद्रित सामग्री को वाक अंग्रेजी में अनुवादित करने में सहायक है? कुर्जवेल पठन मशीन। क्या हो जाएगा? कुर्जवेल पठन मशीन। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे जो आपका है वो सही और सटीक आंसर है। कौन सी मशीन मुद्रित सामग्री को ब्रेल टू में अनुवादित करती है? वो आपकी ऑप्टकॉन है। कौन सी मशीन है? ऑप्टकॉन है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आपका सही है। संवेदी व्युत्पन्न विधि उपयोगी है, यह दृष्टिबाधित अक्षमता में उपयोगी है। संवेदी व्युत्पन्न विधि दृष्टिबाधित अक्षमता में उपयोगी है। समावेशी कक्षा में निम्न में से कौन सा पाठ्य सहगामी क्रियाओं का लाभ नहीं है? पाठ्य सहगामी क्रियाओं में भिन्न क्षमता वाले छात्रों की भागीदारी की कोई आवश्यकता नहीं है, या समावेशी कक्षा में पाठ्य सहगामी क्रियाओं का लाभ नहीं है। ऑप्शन नंबर जो बी है आपका वो यहाँ पे सही और सटीक आंसर है।
निम्न में से कौन सा समावेशी शिक्षा में पाठ्य सहगामी क्रियाओं का उद्देश्य नहीं है? तो छात्रों के मूल प्रवृत्तियों को दबाना यह समावेशी शिक्षा में पाठ्य सहगामी क्रियाओं का उद्देश्य नहीं है। क्या नहीं है? छात्रों के मूल प्रवृत्तियों को दबाना। आगे बढ़ जाते हैं। समावेशी शिक्षा के लिए कौन सा शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए उपयुक्त नहीं है? केवल विशिष्ट शिक्षकों की नियुक्ति जो है या समावेशी शिक्षा के लिए प्रशिक्षण के लिए उपयुक्त नहीं है, केवल विशिष्ट शिक्षकों की नियुक्ति। ऑप्शन नंबर सी आपका जो है वो सही और सटीक है। नागरिक मूल्यों के विकास के लिए निम्न में से कौन सी क्रिया संबंधित नहीं है? तो छात्र सहकारी स्टोर जो है, ये जो क्रिया है वो नागरिक मूल्यों के विकास के लिए संबंधित नहीं है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा समावेशी शिक्षा में पाठ्य सहगामी क्रियाओं के क्रियान्वयन हेतु प्रभावी तरीका नहीं है? छात्रों का हस्तक्षेप नहीं है। क्या है? छात्रों का हस्तक्षेप नहीं है। इसमें से कौन सा पाठ्य सहगामी क्रिया अकादमिक एवं साहित्यिक गतिविधियों से संबंधित नहीं है? सहकारी स्टोर की व्यवस्था करना यह साहित्यिक गतिविधियों से संबंधित नहीं है। निम्न में से कौन सी गतिविधि छात्रों के शारीरिक विकास से संबंधित नहीं है? तो छात्र काउंसिल जो है यह छात्रों के शारीरिक विकास से संबंधित नहीं है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट वन हो जाएगा। कौन सा साहित्य सहायक उपकरण समावेशी शिक्षा के लिए नहीं है? सेरासोनिक गाइड। सेरासोनिक गाइड जो है यह सहायक उपकरण समावेशी शिक्षा के लिए नहीं है। और 92 की बात करेंगे, संतुलक गेंदें चिकित्सीय उपकरण हैं। नंबर दो बी ऑप्शन, सेरिब्रल पॉलिसी से ग्रस्त बच्चों के लिए। संतुलक गेंदें जो चिकित्सीय उपकरण है ये किसके लिए हैं उपकरण? ये ये सेरिब्रल पॉलिसी से ग्रस्त ग्रस्त बच्चों के लिए हैं। दृष्टिबाधित बच्चों के लिए निम्न में से कौन सी सहायता उपकरण उपयोगी है? ऑप्टकॉन उपयोगी है। क्या उपयोगी है? ऑप्टकॉन उपयोगी है। निम्न में से कौन सा सहायित उपकरण एक संवेदी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है और इंफ्रारेड प्रकाश उत्पन्न करता है? लेसर केन। क्या है? Laser cane. Option number C आपका सही हो जाएगा। ऑडिबल गोल लोकेटर उपयोगी होता है, श्रवण बाधित अक्षमता में उपयोगी होता है। ऑडिबल गोल लोकेटर श्रवण बाधित अक्षमता में उपयोगी होता है। पाठ्य सहगामी क्रियाएं निम्न में से किसका विकास करती हैं? ये सामाजिक विकास करती हैं, मानसिक विकास करती है, भावात्मक विकास करती हैं। उपरोक्त आपका सभी यहाँ पे राइट वन हो जाएंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पाठ्य सहगामी क्रियाओं के विषय में कौन सा कथन असत्य है? तो पाठ्य सहगामी क्रियाओं के मूल्यांकन की कोई आवश्यकता नहीं होती है, ये बात यहाँ पे बिल्कुल सरासर गलत है। ऑप्शन सी आपका हो जाएगा। मैं आपको बता दूं कि हम पेड क्लास भी प्रोवाइड कराते हैं। पेड क्लास में आपको जो नोट्स जो मैं पढ़ा रहा हूँ इसकी कंप्लीट पीडीएफ आपको मिल जाती है, ठीक है। और उसके लिए आप हमें Agra university BEd final year का जो कोर्स है उसकी थ्री हंड्रेड फीस है। कितनी? थ्री हंड्रेड है पांचों पेपर की। आपके पांच पेपर हैं, knowledge curriculum, assessment for learning, creating school school, yoga education, environment education. पांच पेपर की तीन सौ रुपये फीस है, ठीक है। और आप इस नंबर पर व्हाट्सअप करके जानकारी ले सकते हैं, nine six two eight one two six four nine, जहाँ पे आपको पेड क्लास मिल जाती है, पांचों पेपर की कंप्लीट पीडीएफ मिलती है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 98, शिक्षा का अधिकार अधिनियम ये 2010 में क्रियान्वित हुआ था, 2010 में। प्रतिभाशाली बच्चों को पढ़ाने के लिए कौन सी विधि उपयुक्त नहीं है? तो उच्च स्तरीय विचारात्मक प्रश्न उन्हें हल करने के लिए देना चाहिए, ये तो प्रतिभाशाली बच्चों को पढ़ाने के लिए उपयुक्त है। विश्लेषणात्मक प्रश्न उन्हें हल करने के लिए देना चाहिए, ये भी उचित है। प्रायोगिक और सृजनशीलता से संबंधित प्रश्न उन्हें हल करने के लिए देना चाहिए, ये भी बात उचित है, लेकिन इन पर विशेष ध्यान नहीं देना चाहिए। ये कोई बात नहीं हुई कि प्रतिभाशाली बच्चा है तो उसको मतलब ये थोड़ा कि हम उसको बिल्कुल छोड़ देंगे, पढ़ाएंगे ही नहीं या ध्यान नहीं देंगे, ये बात यहाँ पे गलत है। समावेशी विद्यालय के लिए कौन उपयोगी होता है? तो विशिष्ट शिक्षक की जरूरत होती है, भौतिक चिकित्सक और मनोविज्ञान, इन सभी की आवश्यकता होती है। क्लास कैसे रही कमेंट करके जरूर बताइए। नोट्स के लिए आप हमें इस नंबर पर, अ, मैसेज कर सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं। Thank you, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।